अभिवादन स्वीकार कीजिए Brajesh Misra का, और आप देखना शुरू कर चुके हैं द डिबेट। बहनों भाइयों, UTTAR PRADESH में शहरों के चुनाव होने जा रहे हैं। कौन से चुनाव? स्थानीय निकाय के, नगर निगम के, आपके पार्षद के, आपके महापौर के, आपकी नगर पालिका के चेयरमैन के और आपके नगर निकाय के चेयरमैन के। ये चुनाव अर्बन UTTAR PRADESH के लिए बहुत ही प्रतिष्ठापरक और सीधे जनता से चुनकर आने वाला चुनाव है। ये कोई जिला पंचायत अध्यक्ष, ब्लॉक प्रमुख टाइप का मामला नहीं है। इसमें जनता सीधे अपना मेयर चुनती है, डायरेक्ट। इसलिए ये चुनाव कई बार सांसद से ज़्यादा महत्वपूर्ण, विधायक से ज़्यादा महत्वपूर्ण हो जाते हैं। आज हम चर्चा करेंगे कि UTTAR PRADESH में नगर निकाय के जो चुनाव होने, अर्बन बॉडीज़ के जो चुनाव होने जा रहे हैं, शहर का जो चुनाव होने जा रहा है, उसमें माहौल क्या है और क्या मुद्दे हैं, आज इस पर होगी खुलकर चर्चा। तो बहनों भाइयों, UTTAR PRADESH में एक और बड़ा चुनाव आसन्न है, मतलब आने वाला है। कौन सा चुनाव है ये? शहर का चुनाव, नगर निगम का चुनाव, नगर पालिका का चुनाव, नगर पंचायत का चुनाव। शहर की राजनीति में शहरों को बेहतर बनाने के लिए मेयरल सिस्टम जब तैयार किया गया, उसी की एक कड़ी है स्थानीय निकाय। UTTAR PRADESH में स्थानीय निकाय के चुनाव डायरेक्ट होते हैं। डायरेक्ट मतलब पब्लिक चुनकर भेजती है। लोग अपने मेयर चुनते हैं, नगर पालिका का चेयरमैन चुनते हैं, नगर पंचायत का चेयरमैन चुनते हैं, टाउन एरिया का भी। और ये चुनाव कई मामलों में बहुत ही प्रतिष्ठापरक होते हैं और सभी पॉलिटिकल पार्टीज जो मुख्य हैं वो इस चुनाव को आमने सामने लड़ते हैं। लेकिन पिछले लंबे समय से नगर निगमों में, नगर पालिकाओं में और नगर पंचायत में भारतीय जनता पार्टी का दबदबा है, उसका बोलबाला है और उसकी मजबूत जड़ें हैं। जैसे UTTAR PRADESH में इस वक्त सत्रह नगर निगम है, एक अभी नया बना है, सोलह में चुनाव हुए हैं। नया कहाँ बना है? शाहजहांपुर में। क्यों बना है? सुरेश खन्ना की वजह से। अब कितने हैं? सत्रह। लेकिन चुनाव किसमें हुए थे? सोलह। सोलह में चौदह किसके पास हैं? बीजेपी के पास। इसी तरह दो सौ के आस करीब दो सौ के आसपास नगर पालिकाएं हैं, यानी बड़े शहरों से छोटे शहर हैं। UTTAR PRADESH में कितने हैं? दो सौ, टू हंड्रेड नगर पालिका।
वन टू टेन लाख आबादी वाले, और उससे नीचे 546 नगर पंचायत टाउन एरिया। तो सोचिए कि UTTAR PRADESH का अर्बन जियोग्राफी कितनी बड़ी है, शहरी क्षेत्र UTTAR PRADESH में कितनी तेजी से आगे बढ़ रहा है कि आपके पास नगर निगम कितने हो गए, सत्रह, आपके पास नगर पालिकाएं कितनी हैं, दो सौ, और आपके पास नगर पंचायत कितने हैं टाउन एरिया 546। दो चार राज्यों को इकट्ठा कर दीजिए तो भी उनके पास इतनी अर्बन पॉपुलेशन और इतनी अर्बन जियोग्राफी नहीं होगी। यही UTTAR PRADESH की ताकत है, यही यूपी का करिश्मा है और यही यूपी की यूपी की पॉलिटिकल विल है। तो इस बार शहरों में UTTAR PRADESH के मुद्दा क्या है, कौन से मुद्दे हैं जो इस बार नगर निगम के चुनाव में हावी रहेंगे और भारी रहेंगे, और क्या भारतीय जनता पार्टी उन मुद्दों को जनता के एड्रेस करने में कामयाब रही या नहीं रही? क्यों सवाल पूछा जाएगा? क्योंकि ज़्यादातर नगर निगमों में और इन अर्बन बॉडीज़ में भारतीय जनता पार्टी लंबे समय से काबिज है, तो सवालों के घेरे में बीजेपी ही आएगी। बीजेपी ने बड़ी मजबूत तैयारी की है, हर मंत्री को एक एक नगर निगम, एक पालिका, विधायक को टाउन एरिया, सबको लगा रखा है, यानी संगठन की ताकत से सबको जोड़ रखा है और प्रॉपर रिव्यू शुरू हो चुका है। और अपोजिशन में कौन है? समाजवादी पार्टी। उनके यहाँ भी मीटिंग शुरू हुई हैं, लेकिन मुलायम सिंह यादव जी के निधन के पश्चात समाजवादी पार्टी अभी इसकी तैयारी व्यापक रूप से नहीं कर पा रही जो बीजेपी कर रही है। तो इस बार अर्बन बॉडीज़ के चुनाव में क्या बीजेपी को एक तरफा बढ़त मिलेगी या फिर नगर निगम वाले चुनाव में समाजवादी पार्टी बीजेपी के लिए इस बार कुछ कड़ा मुकाबला देने जा रही है? क्योंकि मत भूलिए कि पंचायत के चुनाव में मुकाबला बहुत बड़ा हुआ था और ग्राम प्रधानों के चुनाव में, बीडीसी के चुनाव में, जिला पंचायत के चुनाव में समाजवादी पार्टी भारी पड़ी थी। किस पर? बीजेपी पे। क्यों? क्योंकि रूरल एरिया में समाजवादी पार्टी ने अपनी ताकत दिखाई थी। पंचायत के चुनाव गांव के चुनाव होते हैं और अर्बन बॉडीज़ में नगर निगम के चुनाव शहर के चुनाव होते हैं। ये अंतर है यूपी में। देखिए किस प्रकार से यूपी का पॉलिटिकल जियोग्राफी भी बदली हुई है और मतदाताओं का वोटिंग बिहेवियर भी बदला हुआ है। मुद्दा क्या है, मुख्य मुद्दे क्या हैं शहरों में? आप जरा फोकस करिए अपने आसपास और सोचिए कि आप जिस शहर में रहते हैं उस शहर में सबसे बड़ी समस्या क्या है। नंबर एक, सफाई। हर शहर में आपको कूड़े मिलेंगे, गंदगी मिलेगी, बजबजाती नालियां मिलेंगी। दूसरा, इंफ्रास्ट्रक्चर की कमी मिलेगी, सड़कें टूटी हैं, नालियां बनी नहीं हैं, प्रॉपर टॉयलेट्स का इंतजाम नहीं है, पब्लिक सर्विसेज पुअर हैं। नंबर तीन, जिसे मैं UTTAR PRADESH की पांच बड़ी समस्याओं में से एक समस्या मानता हूं, मैं स्वयं मानता हूं उनको, ट्रैफिक।
आप अगर गांव भी चले जाएं तो वहां भी ट्रैफिक जाम हो जा रहा है। ये UTTAR PRADESH की बहुत विकराल समस्या है। गाजियाबाद से गोरखपुर, बांदा से बरेली, UTTAR PRADESH का हर शहर जाम है। ट्रैफिक ट्रैफिक का कुप्रबंधन UTTAR PRADESH के शहरों की एक ज्वलंत तस्वीर है। क्या उस पर ध्यान दिया जा रहा है? और तीसरा एजुकेशन, चौथा अर्बन टाउन प्लानिंग, इंक्रोचमेंट, अवैध बिल्डिंगों के निर्माण। और UTTAR PRADESH में सब कुछ बहुत कॉम्प्लिकेटेड है। नगर निगम के पास कुछ अधिकार हैं, कुछ छीन लिए गए, कुछ अधिकार प्राधिकरणों के पास हैं। तो बड़ा कॉम्प्लिकेटेड है कि आधे आधे शहर पर डेवलपमेंट अथॉरिटी का कब्जा है, आधे पर नगर निगम है, आधे पर आवास विकास भी बैठा हुआ है। समस्या इस बात की है कि ये तालमेल क्यों नहीं बैठ पा रहा। और UTTAR PRADESH में मैं तो कहता हूँ मेयरल सिस्टम फेल है। मेयरों की कोई हैसियत ही नहीं है UTTAR PRADESH में, न सभासदों की है और न ये कुछ काम कर पाते हैं, न करा पाते हैं। क्यों नहीं करा पाते? क्योंकि शासन देता है इनको पैसा, अनुदान। सरकार क्या देती है? अनुदान, पैसा, फंड देती है। तो जब फंड भी देती है तो पीछे से गला भी पकड़ के रखती है कि जो होगा हम बताएंगे तब होगा, तुम नहीं करोगे। जिस दिन हमारे नगर निगम, स्थानीय निकाय और टाउन एरिया फाइनेंशियली अगर इंडिपेंडेंट हो गए और इनके इन्हें वाकई में इनके अख्तियार दे दिए गए और सही लीडरशिप स्थानीय जनता नगर निगम, पालिका और पंचायत में चुन ली, बहनों भाइयों, UTTAR PRADESH की शहरों की तस्वीर बदल जाएगी। अर्बन टाउन प्लानिंग सबसे ख़राब अगर मिलेगी तो आपको इसी प्रदेश में मिलेगी। ध्यान ही नहीं है, न ट्रैफिक है, न साफ सफाई हो रही है, न कायदे के निर्माण हो रहे हैं। अवैध निर्माण, लोग सौ फीट की दुकान लिए हैं, आगे आधी हाईवे घेरे बैठे हैं। कल्चर भी है, यहाँ भी लोगों की आदत है, हर चीज़ के लिए अथॉरिटी नहीं जिम्मेदार, समाज भी जिम्मेदार है। तो इन समस्याओं के बीच दूसरा पेयजल की समस्या, उससे कैसे आप निपटेंगे? साफ पानी आपको शहरों में लोगों को देना है। सीवरेज सिस्टम नष्ट भ्रष्ट पड़ा हुआ है। किसी भी आप जगह, किसी भी शहर में आप देख लें, बहुत से ऐसे शहर हैं यूपी में जहां सीवरेज सिस्टम ही नहीं है, लेकिन वो पालिका और पंचायत बने हुए हैं। तो जब सफाई करोगे नहीं, सीवर सिस्टम है नहीं, पानी पीने का मिल नहीं रहा, ट्रैफिक ऐसा है कि घर से निकलो तो डेस्टिनेशन कब पहुंचोगे गूगल भी नहीं बता पाता है। ठीक, एजुकेशन की फैसिलिटी शहरों में प्राइवेट हो चुकी है सब कुछ, और साफ सफाई है नहीं, पब्लिक परेशान है। तो इस बार आप यानी वोटर जो ये डिबेट देख रहे हैं, थोड़ा आंख कान खोलो और ठीक लोग को चुनो ताकि आपके शहर तो ठीक कर सकें। जब कोई मेहमान आता है इंदौर से, जो नंबर एक शहर है, या बड़े दूसरे शहरों से, तो क्या कहता है? बड़ी गंदगी है, बड़ा मिसमैनेजमेंट है। तो इस बार बहनों भाइयों, शहरों का सफाई अभियान चलना चाहिए। ये करिश्मा आपको करके दिखाना है। कोई बयान सुने, आज की डिबेट बहुत ही दिलचस्प है और सिर्फ आपके काम की है।